वेलकम फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है आज के मेरे इस नई वीडियो में आज का वीडियो भी है डिस्वासर कैटेगरी से लेटेड जिसमें हम लोग बात करेंगे डिस्वासर रेलेट मिस्कंशप्शन और मिस्के बारे में वो क्या सब चीजें हैं जो कस्टमर के मन में आउट समय सा रहते हैं डिस्वोसर पच्छेस करने से पहले और इस कैटिगरी का एक वीडियो भी मैंने पहले अपने चैनल पर अपलोड किया हुआ है वह अगर आप में नहीं देखा तो आप चेक आउट कर सकते हैं उपर आई बटन में मैं उस वीडियो का लिंक दे दूंग नॉर्मल अपना हैंड वॉशिंग के थू कर लेते हैं सो यह वाला मित एकदम रॉंग है डिस्वोसर के अंदर हमें दो पावर्फुल इस्प्रेय आम देखने को मिलते हैं जिन पावर्फुल इस्प्रेय आम के थू हमें हाई वाटर प्रेशर के थूरू वाटर का में लेते हैं प्लस जितने भी आपके एक्सपेंसिव क्रोकरी हैं उनके डेमेज होने का चांसे भी इसमें एकदम से खतम हो जाता है और बहुत ज्यादा हाईजेनिक रिजल्स आपको इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं मित नंबर टू है कि डिस्वोसर के अंदर स्पेस के लिए लाज़ जाते हैं तो जो भी आपका बड़ा बरतन है जिसका डेमेटर बड़ा है वो भी आप उस बरतन को प्रापर तरिके से उन बास्केट के अंदर प्लेज कर सकते हैं जीमिन्स के इस disposter के अंदर आपको सारे sizes के cookware utensils including Indian utensils तो सारे like up pots, pans, spoon, glassware, सभी तरह के utensils आप easily जीमिन्स के disposter आप प्लेस करके उनको आप easily wash कर सकते हैं The next time बात करते हैं इसके myth no.3 की कोई भी disposter Indian gravy जैसे tough stain को या oily या greasy इस तरह के जितने भी आपके food stains होते हैं उनको प्रॉपर तरीके से कोई भी disposter wash नहीं कर सकते हैं So basically ये वाला myth भी एकदम wrong है Zimins disposter capable है इस तरह के food stain को प्रॉपर तरीके से clean करने के लिए Zimins disposter में जो आपको temperature का range मिलेगा वो 45 degree to 70 degree मिलेगा So depending upon your dishes कि कि कितना गंदा बरतन आप उसमें wash कर रहे हैं जिसमें आपके हर टाइप के spice, oil stains, greasy food, residue ये सब चीज़ें आप प्रॉपर तरीके से आप इसमें clean कर सकते हैं So wash cycle में आप right temperature और intensity set कर सकते हैं अपने utensils के accordingly The next time बात करते हैं इसके myth number 4 की आज भी कुछ customers को लगता है कि babies के bottles या babies के utensils वगेरा Disposter के अंदर wash करना hygienic नहीं रहेगा So ये वाला myth भी एकदम wrong है Zimins का Disposter के अंदर आपको जो washing मिलती है वो 70 degree hot water में मिलती है जिसकी health से 99.9% जो jumps and bacteria है वो proper तरीके से deactivate हो जाता है और ये suitable है hygienically cleaning for babies, bottles and feeding utensils के लिए इसके अलावा आप Zimins के Disposter में hygiene plus का wash option को भी आप activate कर सकते हैं जिसमें Disposter final rinsing के time पे 10 minute के लिए 70 degree का hot water temperature maintain करेगा जिसके health से जो भी आपके utensils में wash हो रहा है वो proper तरीके से sterilize हो जाएगा और hygienic results आपको उसमें देखने को मिल जाएगे देन हम बात करते हैं इसके myth no.5 की ये सबसे बड़ा myth है आज भी customers के लिए कि जब भी आपको disposter में utensils को load करना है उनको pre-rins करके load करना पड़ेगा तो जब disposter में pre-rins करके रखना है तो फिर disposter का फाइदा क्या है तो येवाला myth भी एकदम wrong है disposter के अंदर जो भी आपने utensils को रखना है वो सिर्फ आपने उसमें से leftover remove करके रखना है तो जो भी आपका food बज गया है वो आपको निकाल के आप उसको as it is place कर देना है और machine को start कर देना है बाकी जो सारा काम होगा वो disposter खुद करेगा दे नेक्स हम बात करते हैं इसके myth नमबर 6 की disposter के अंदर जो भी उटेंसिस को washing का जो timing होता है बहुत जादा होता है बहुत लंबा time disposter लेता है उटेंसिस को wash करने के लिए तो ये वाला myth भी totally wrong है Siemens के disposter के अंदर जो आपको washing का timing मिलता है वो आदे गंटे से लेके दो गंटे तक के बीच का मिलता है depending upon the wash cycle के आप कौन सा wash cycle उसमें use कर रहे हैं और इसी wash cycle के अंदर disposter utensils को wash भी करता है और plus उनको dry भी करता है and hardly 10 minutes का time आपको total लगता है disposter के अंदर अपने utensils को load करने के लिए इसके अलावा various speed plus का Siemens के disposter में आपको wash option देखने को मिल जाएगा जिसमें जो dishwasher का timing है वो 66% तक कम हो जाता है तो इसके help से ये इंडिया का सबसे faster dishwasher बन जाता है दरम बात करते हैं इसके myth no.7 की कि हमारे kitchen में बहुत limited space है तो disposter हमारे kitchen में proper तरीके से fit नहीं होगा तो ये वाला myth भी एकदम wrong है disposter किसी भी Indian kitchens में easily fit हो जाता है इसका जो width होता है वो total 2 feet का होता है यानि 60 cm का total width होता है तो नहीं आपको अपने sink के ऊपर बरतनों को stack करने का जुड़त है और नहीं आपको अपने हाथ गंदे करने का तो जस्ट disposter को kitchen में stall कीजिए और उसको use कीजिए दे नेक्स साब बात करते हैं इसके myth no.8 की कि disposter बहुत ज्यादा electricity और बहुत ज्यादा water consume करता है इस ट्रेंस को wash करने के लिए तो यह वाला मिद भी एकदम रॉंग है जीमिन्स के disposter highly energy efficient होते हैं approximately 1 kilowatt पर आर का energy consumption होता है हर washing में तो disposter का total water consumption होता है वो 10-12 liter का होता है तो approximately 90% water safe कर सकते है आप manual hand washing के comparatively the next हम बात करते हैं इसके myth no.9 के बारे में अगर disposter मेरा work कर रहा है और बीच में अगर power चला जाता है तो क्या मुझे सारे ट्रेंस को दुबारा से unload करके उसको दुबारा reload करना पड़ेगा जी नहीं जीमिन्स के disposter के अंदर आपको memory power backup का feature मिलता है तो जहां पर आपका program stop होता है जैसे आपका electricity वापिस आता है तो disposter का जो programming है वहीं से resume हो जाता है the next हम बात करते हैं इसके myth no.10 के बारे में जब तक मेरे पास utensils का full load नहीं होगा या जब तक मेरा disposter completely filled नहीं होगा तब तक मैं अपने disposter को use नहीं कर सकता जी नहीं Siemens का इस disposter आपको complete flexibility provide करता है इस disposter के अंदर आप half load को activate करके इसके अंदर आप half load भी wash कर सकते हैं सबसे best इसके अंदर आपको auto option का feature मिलता है जिसके अंदर आपका aqua sensor और load sensor दोनों automatically adjust करते हैं इसके energy, water and time consumption को thank you for watching this presentation video hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर ये वीडियो आपको अच्छे लगे तो please like कर दीजेगा मेरे channel पर content अगर आपको अच्छा लगता है तो आप मेरे channel को भी subscribe कर सकते हैं इस तरह के in future मैं और वीडियो लेके आता रहूँगा तब तक के लिए good luck